असलाम लेकुम students, students पिछले lecture में हमने exercise number 1.1 की थी आज हम 1.2 exercise करेंगे लेकर उससे पहले यह definitions हम करेंगे जो इस exercise में इस से related question आएंगे सबसे पहली definition जो आज करनी है वो है row matrix row matrix क्या होगा, एक ऐसा matrix जिसमें सिरफ एक ही row हो a matrix is called a row matrix if it has only one row एक ऐसा matrix जिसमें एक ही row हो वो row matrix के लाएगा for example m equal to 2 minus 1 and 7 यहां तक आप लोगों ने definition याद करनी है with the example next column matrix यह भी row matrix से बनी है जैसा कि row matrix में एक ही row हो तो column matrix एक ऐसा matrix जिसमें एक ही column हो a matrix is called a column matrix if it has only one column तो असान से definition है इसके लिए आगे example example में यह matrix लिख दें यह लिख दें आगे लिख दें इस column matrix यह अगर आप दोनों लिखना चाहें तो दोनों लिख दें next है rectangular matrix rectangular matrix क्या होगा a matrix is called rectangular if the number of rows of m is not equal to the number of column of m कि अगर कोई m matrix है तो उसका number of rows हैं जो वो number of column के equal ना हो यहनि कि अगर rows three है तो column फिर थिरी ना हो या two हूँ या one हो थिरी ना हो example number one में देखें इसके rows three है इसके column है जो two है तो यह row matrix है क्योंके फरक है इसमें देखें तो इसके rows two है अब column two नहीं होने चाहिए column इसके चेक करें तो three है c चेक करें इसमें row one है column three है इसमें देखें तो इसमें rows three है column one है तो इसको कहा जाता है column matrix कि rows की तदाद equal ना हो column की तदाद के square matrix same यही definition है लेकर not खत्मकार दिन है a matrix is called square matrix if number of rows is equal to the number of column यहीं के मैंने इसी से आपको बना के दखाई है के not खत्मकार के अगर पढ़ें square matrix बन जाएगा अब आते हैं इस definition पे a matrix is a square matrix if the number of rows is equal to the number of column rows और column की definition एक जैसी थी rectangular matrix और square matrix की definition एक जैसी है बहुत थोड़ा फरक है लेकर एक दूसरे के opposite है जी यहाँ पर देखें two rows है two column है इसलिए square matrix three rows है three column है square matrix one row है one column है square matrix आगे null or zero matrix null or zero matrix क्या होगा अगर किसी matrix के तमाम element zero हूँ तो उसको कहते हैं null or zero matrix a matrix is called null or zero matrix if each of its entries is a zero इसके भी तमाम element zero इसके भी इसके भी तमाम element यनिके zero हूँ तो rows or column matrix आपको यह एक या दो example definition के साथ लिख सकते हैं उसके बाद है transpose of matrix transpose of matrix क्या है a matrix obtained by changing the rows into column or column into rows यहां पर आर का word बहुत आहम है या रोज को कालम में change कर दें या कालम को रोज में change कर दें आफ matrix is called transpose of matrix इसके आगे question भी आएंगे 1.2 के if a is a matrix then it's a transpose is denoted by a की power T for example यह matrix A है इसमें बिटा 2 rows और 3 columns है इसका अगर हम transpose में लोग करें तो पहली row को हमने पहला कालम बना देना है दूसरी row को दूसरा कालम जिसको कहते हैं transpose of matrix या अगर कालम देखें फर्स्ट कालम को पहली row बना दिया सेकंड कालम को सेकंड रो बना दिया थर्ड कालम को थर्ड रो बना दिया आपने किसी एक चीज़ को मदे नज़र रखना है या रोज को कालम बना दे या कालम को रोज बना दे लेकर जब आप आट transpose मे लोग कर रहे हूं तो सिर्फ एक चीज को मद्दे नज़ रखें रोज को कालंबनाने तो फिर सिर्फ रोज को ही कालंबनाने और अगर कालंब को रोज बनाना तो पिर सिर्फ कालंब को ही रोज बनाना इसलिए और का वर्ड आया next definition नेक्स पेज पे देखते है नेगिटव आफ मैट्रिक्स इसका भी क्वेश्चन आएगा एक्सरसाइज में लेट ए बी ए मैट्रिक्स देन नेगिटव मैट्रिक्स माइनस ए इस अप्टेंड बाइ चेंजिंग दा साइन आफ आल दा इंट्रीज आफ ए कि अगर किसी मैट्रिक्स के ऐलिमेंट है उसके तमाम ऐलिमेंट्स की साइन चेंज कर दें तो नेगिटव मैट्रिक्स हमें मिल जाएगा जैसा कि यह मैट्रिक्स है इसमें 1, माइनस 2, 3, 4 है तो आगे माइनस एक ऐसे होगा कि इसके ऐलिमेंट के साइन चेंज कर दें 1 को minus बना दे, 3 को minus बना दे, जो minus वाला इसको plus बना दे और जो plus वाला इसको minus बना दे next is symmetric matrix symmetric matrix क्या है, कि अगर किसी matrix का transpose लें, तो दोबारा वही matrix आ जाए a matrix is a symmetric matrix if it is equal to the transpose matrix a symmetric matrix if a का transpose equal to a कि एक square matrix symmetric matrix कहलाएगा अगर उसका transpose दबारा A के equal आ जाए जैसा के ये एक matrix है उसका जब transpose लिया तो transpose लेने के बाद भी चेक करें कोई फरक नहीं पड़ा इसी तरह किसे ये एक matrix है इसका transpose लिया तो ये जो है दबारा A के equal नहीं आया क्योंकि इसमें देखें 2, minus 1, 3 है इसमें 2, minus 1 और 3 है इसमें minus का change आ गया इसी तरीके से second row का first element देखें इधर minus 1 है इधर plus 1 है तो इसलिए उसने सामने लिख दिया कि ये minus दबारा A के equal नहीं आया तो इसका transpose लिया ये इसके equal आ गया तो ये symmetric matrix है ये symmetric matrix है नहीं है नीचे लिखा भी होए है जबकि M है जो ये symmetric matrix है secure symmetric matrix क्या होता है अगर students transpose लेने के बाद वो matrix minus A के equal आ जाए square matrix is set to be a secure symmetric if A का transpose equal to minus A कि हमने transpose लिया है suppose ये matrix है इसका transpose लिया element तो वही वही आगे लेकन sign का फरक आ गया है इसके element देखें first row में 0, 2, 3 है लेकिन इसके element transpose लेने के बाद 0, minus 2, 3 है element वही है sign का फरक है इसका minus 2, 0, 1 है इसका 2, 0, minus 1 है तो फिर इसका देखें minus 1, 0 है इसका 3, 1, 0 है element सारे वही है लेकर sign का फराइख पर क्या करना पड़ेगा कि माइनस इसमें से common लेना पड़ेगा तो मैं हम element से minus common ले फिर ये अंदर जो element बनेगे ये दिवारा असल matrix के equal आएंगे यनि कि अगर common minus common लेने के बाद पहला matrix बने तो उसको कहते हैं secure symmetric matrix और अगर common ना लेना पड़े transpose लेने के बाद बगैर ही पहले column matrix के equal आ जाए उसको फिर कहते हैं symmetric matrix next है इसकी definition diagonal matrix very important definition बार बार paper में आती है square matrix is called diagonal matrix square वर्ड को इसलिए यह underline किया है square matrix ही हमेशा diagonal matrix होगा अगर वह square नहीं फिर वह diagonal नहीं हो सकता square matrix is called diagonal matrix if at least any one of the entries of its diagonal is not zero and non-diagonal entries are zero बेटा diagonal क्या होता है इस तरफ को जो element होंगे these are called diagonal element ठीक है यह जो मैंने line लगाई है इसके नीचे जो element आ रहे हैं these are called diagonal element अब अगर diagonal matrix की दबारा definition पड़े तो उसने यह कहा है कि a matrix is called diagonal matrix if at least one of its diagonal entries is not zero कि इन मेंसे जो element है इन मेंसे कामस काम में एक element ऐसा हो जो zero ना हो यहाँ पर तीनों zero नहीं है और बाकी element है जो non-diagonal बाकी जो बच जाएंगे इस line के लावा वो सारे कहलाएंगे non-diagonal वो सारों का zero होना जरूरी है तो चेक करें यह diagonal element zero नहीं है बाकी element zero है तो इसको कहेंगे diagonal matrix इसमें भी देखें यह element diagonal के zero नहीं है non-zero है और यह zero है तो यह भी diagonal matrix इसमें देखें दो element हैं जो यह zero नहीं है उसने कहा था at least one element is not zero तो non-diagonal element है जो वो zero है तो यहाँ पर ये भी diagonal element है आगे है scalar matrix a diagonal matrix is called scalar matrix अब जब उसने diagonal matrix कहा दिया इसका मतलब होगा कि non-diagonal element उसमें हमेशा 0 होते है a diagonal matrix is called scalar matrix if the diagonal entries are same तो जैसा कि मैंने कहा उसने non-diagonal का भी यहाँ पर जिकर ही नहीं किया non-diagonal entries का क्योंकि उसने diagonal matrix जब कहा है तो diagonal matrix जैसे ही कहे तो इसका मतलब फौरण जहन में आ जाए कि इसमें non-diagonal entries 0 होंगी लेकिन शर्त साथ यह लगा दी है कि diagonal entries are same and non-0 for example k, k, k where k is constant and not be equal to 0 and 1 यहनि कि साथ शर्त यह लगा दी कि यह जो diagonal की element है यह equal हूँ जिकन वो 0 ना हूँ और 1 ना हूँ अगर वो diagonal की element 0 हूँ तो मैं आप से question छोड़ के जा रहा हूँ क्यों उसने शर्त लगाई है 0 ना हूँ ठीक है आपने बताना है अगर वो 0 हो जाए फिर इस matrix का नाम क्या होगा जिकन अगर 1 भी कहा है ना हूँ तो 1 क्यों ना हूँ बेटा इसकी आगे definition आ रही है कि अगर यहाँ पर 1-1 diagonal की element हूँ तो इस matrix का नाम होता है identity matrix तो इसलिए उसने यह दो कहा है 0 ना हो 0 ना हो तो आपने बताना है कि फिर matrix का नाम क्या होगा आप comment में बता सकते हैं और अगर 1 हो तो उसका नाम होगा identity matrix फार अग्जेम्पल यह देखें 2-2 element हैं सारे तो यह कहलाएगा scalar matrix यह 3-3 एक जैसे element है scalar matrix और यह diagonal का element अकेला 5 है तो यह भी scalar matrix आगे चलते हैं identity matrix और diagonal matrix यह भी diagonal matrix है इसमें भी वो non-diagonal element की वजाहत नहीं करेगा non-diagonal must be 0 is called identity or unit matrix इसके दो नाम होते हैं या identity या unit matrix if all the diagonal entries are 0 जैसा कि आपको scalar matrix में कहा था कि अगर यहाँ पे diagonal के elements 1-1 आ जाएं तो इसको कहते हैं यह identity matrix यह चेक करें 1-1 है और यह भी मैंने खुद से एक लिखा कि इसके element भी 1-1 है इसका order 3 by 3 है इसका order 1-2 by 2 है तो यह दोनों कहलाएंगे identity matrix अब आते हैं exercise में exercise number 1.2 इसका पहला question है from the following matrices identify the unit matrix row matrices and the column matrices and the null matrices यह book पे ही आलो जाने पहला देखें तो इसके तमाम element है जो यह 00 है तो हम कहेंगे यह null matrix है दूसरा देखें तो इसके एक ही row है तो यह क्या होगा row matrix तीसरा देखें एक ही column है तो यह होगा column matrix column matrix next देखें तो इसके दोनों diagonal के element 1-1 है इसलिए यह unit matrix इसके तमाम element 0 है इसलिए null matrix या 0 matrix और इसके देखें एक ही column है तो हम इसको भी कह देंगे column matrix जैसे यह column matrix है वैसे ही यह column matrix है question number 2 देखें from the following matrices identify square matrix row matrix identity matrices rectangular column या null तो definition है आपने पढ़े हुई है सबसे पहले देखें यह rectangular matrix है इसके सामने लिख दें rectangular matrix second वाला देखें तो इसका एक ही column है तो यह column matrix column matrix इसके element है जो number of rows number of column के equal है two by two तो यह square matrix यह क्या होगा square matrix next देखें तो यह इसके element है जो यह one one है और square matrix है तो यह होगा identity matrix या unit matrix दो नाम थे unit matrix या identity matrix इसका देखें number of rows number of column के equal नहीं है तो rectangular matrix इसका देखें तो यह row matrix है यह देखें तो column matrix है यह देखें तो square matrix है 3 rows by 3 column और यह वाला देखें तो null matrix है तो यह बाकिया आपने book पर खुदी लिख लेने from the following matrices identify the diagonal scalar and unit matrix अब इन में से देखना है कौन सा diagonal matrix है कौन सा identity है identify diagonal scalar and unit matrix सबसे पहले देखें तो यह दुनों element equal है तो it means यह scalar होगा अगर diagonal element equal हूँ तो यह scalar matrix होगा diagonal element different है तो यह diagonal होगा यह diagonal होगा उसके बाद तीसरा यह element one one है तो unit matrix होगा या इसका दूसरा नाम हमने पढ़ा था identity matrix इसका diagonal element यहाँ पर three है तो हम इसको कह देंगे यह diagonal matrix है diagonal matrix यह भी diagonal है यह देखें five में से three नकालें two यह one plus one two तो यह क्या होगा scalar तो यह सारे question book पे हलोने वाले थे असल में वो आपको definition का concept देना चाहता था अब वो question है जो paper में short question के तोर पर दो number के आते हैं question number four find the negative matrix इसके definition भी हमने पड़ी थी देखते हैं आप इसका question कैसे हल करने find the negative matrix इसका पहला पार्ट मैंने लिख दिया one zero minus one तो method देख लें सबसे पहले center में आपने value लिखनी है उसके बाद हमने क्या करने next step में दोनों तरफ इसके साथ minus लिखते हैं इदर भी minus फिर one zero minus one इदर भी zero यह जो a के साथ minus है यह as it ऐसे ही आएगा और यह जो minus है यह अंदर जाकर इसके sign change कर देगा minus one के साथ लगेगा तो minus one zero का हमेशा neutral होता है इसके साथ minus नहीं लगाते और नीचे वाला जो minus one है यह minus minus मिलकर plus तो check करें इसके sign हो चुके है change और हमारा answer हो गया minus one zero और one इस तरीके से दो step में आप लोगों नहीं यह question हल करना है इसी तरीके से बी वाला देखें सबसे पहले आपने लिखना है बी साथ इदर भी minus three minus one two and one इदर भी minus फिर बी equal है यह minus अंदर जाएगा जो element plus के हैं उनको minus कर देगा और जो minus के हैं उनको plus तो यह देखें minus three फिर minus two यह minus one है तो इसको plus one plus seven लिखेंगे नहीं और यह minus one इस तरीके से यह question भी हल हो गया next देखें अगर यह c वाला यह minus इदर भी लिख देंगे फिर minus इदर भी लिख देंगे two, three, six and two minus c यह minus अंदर जाएगा तमाम element plus के हैं तमाम को minus कर देंगा minus two, minus three, minus six and minus two यह total six part हैं शायद तो मैंने इसमें से तीन आप लोगों को हल कर दिये हैं five part है तीन मैंने हल कर दिये बाकी दो आप लोगोंने हल करने हैं अमीद है आपको समझ आ गई होगी इसलिए डिये और यह आपने खुद अल करने हैं अब चलते हैं question number five पे question number five है find the transpose each of the following method तो transpose की भी हमने definition पड़ी थी definition थी के हमने रोज को कालम में या कालम को रोज में चेंज करने हैं ये भी पेपर में शार्ट question के तोर पर आता है इसको कैसे हल करना है अब इसको देखते हैं इसका पहला part है एक इक्वल है zero one और माइनस two next step में हम दोनों तरफ उपर टी लिखेंगे zero one माइनस two इसके उपर भी हम लिखेंगे टी टी लिखने का मतलब है कि अभी इसका transpose हमने लेना है एक ही power टी यहने के एक के उपर टी अब ये एक कालम है इसको हम रो की शकल में लिख देंगे कालम को हम क्या बनाने लगे हैं रो तो zero one two उपर से अब टी है जो transpose का sign था उसको कर दिना है खत्म तो ये दो step का question जैसा के negative matrix में था ये आपकी value थी आगे दो step में इसको हल करती है next part देखते हैं इसका second part देखें तो b one और minus six है हम उसी तरीके से दोनों तरफ next step में लिखेंगे दोनों तरफ t का symbol transpose का symbol दोनों के उपर c फिर इदर से हम t ये लिखेंगे b उपर t और इसका हम transpose ले लेंगे अब ये एक row है इसको एक column की शकल में लिख देंगे five फिर one और minus six जब students column था row बना दिया जब दूसरे question में row थी column बना दिया तो असान से question है अब next step इसका देखते है next question इसका third part है c equal to one two two minus one three zero उसी method से c one minus one two ये plus से चले a two minus one अगे three और zero इदर भी उपर t इदर भी उपर t नेक्स्ट हम देखेंगे तो c इसके उपर t transpose का sign अब यहां पर हम या रोज को column की शकल में लिख लें या column को रोज की तो हम रोज को column की शकल में लिखते हैं पहली row है जो first one two इसको first column बना देते हैं पहली row को first column second row को second column two minus one फिर third row को third column तो ये हमने question अपना complete कर लिया हमने क्या किया है first row को first column first row को first column second row को second column third row को third column में लिख दिया अगर कालम की बात की जाए अगर किस्टुडेंट के है मैंने कालम को रो में चेंज करना है तो बेटा वो खुद ही हो चुके है जैसा के पहला कालम था वान टू थरी पहला कालम पहली रो बन चुक है दूसरा कालम दूसरी रो बन चुक है मैंने आपको definition में भी बताया था आपने सिर्फ एक चीज़ को मदे नज़र रखने या रोज को या कालम को अगर रोज पकड़नी है तो तमाम रोज को तमाम कालम बना देने हैं और अगर कालम पकड़ने हैं तो तमाम कालमों को तमाम रोज बना देने हैं अब इसके तीन पार्ट में ने हल कर दिये बाकी जो दो पार्ट हैं यह आपने खुद हल करने हैं अमीद है आपको इन question के भी समझा चुकी होगी अब question number 6 का करते हैं question number 6 के दो पार्ट है verify A का matrix यह है हमने find करना कि A transpose का transpose equal है A के और B transpose का transpose equal है B के इन मेंसे एक पार्ट मैं हल कर दूँगा दूसरा आपने खुद करना है जैसे 1 होगा same वैसे 2 होगा book में question अलग कठा था मैंने इसको ऐसे अलग अलग लिख दी है कि A matrix आएगा साथ लिखा होगा then verify A का transpose का transpose equal to A जिसको हल करने का तरीका हम सबसे पहले दबारा A लिखेंगे one two zero one इसको हम कह देंगे equation one फिर हम दोनों तरफ इसका ले लेंगे transpose A का transpose इदर भी one two zero one इसका भी transpose फिर हम A का transpose लिखेंगे transpose लें first row को first column बना दें second row को second column बना दें एक transpose हमने ले लिए हम दबारा इसका लेंगे transpose A transpose का transpose और इदर दबारा transpose फिर हम क्या करेंगे इसको ऐसे लिखेंगे A transpose का transpose और फिर इसका transpose हम मलूम करेंगे पहली row को पहला column बना दें one zero और दूसरी row को दूसरा column बना दें two one अब हमारा हमने दोनों transpose ले लिए इसको हम कह देंगे equation 2 अब अगर हम देखें तो जो A matrix था transpose लेने से पहले ये भी वही है और ये जो matrix है ये भी same वही है यनि कि दो दफ़ा transpose लेने के बाद भी कोई फरक नहीं आया तो हम नीचे लिख देंगे from equation 1 and 2 it is verified verified that is A का transpose का transpose equal है A के की दो दफ़ा transpose लेने के बाद भी इसमें कोई फरक नहीं आया ये question बिटा जो हमने किये है question number 4 के part 5 के part और 6 के part ये सारे अगर paper में आए इन में से कोई भी येनिके paper में आये तो ये short question के तोर पर आते हैं दो number के तो इसके साथ ही आपकी exercise number 1.2 कम्प्लीट हो गई ओके खदा आफिज आपके जो के ये आते ह 망ip Volleय हों हो अःता है ले आते हैं still cuma davते हैं ये ये जे रिось छाज़बोग में ए tuhक शान धाивать जाल लोत खर वט पो Ki up